Hello friends, welcome to my YouTube channel pregnancy tips and advice, your best friend during pregnancy. कई बार प्रेग्नेंट महिलाओं को वाइट पानी आने की शिकायत होती है, तो ऐसे में ये चिंता करना कि ये नॉर्मल है या कोई समस्या है जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्रेगनेंसी में वाइट डिस्चार्ज क्यों होता है और इसके होने पर या वाइट पानी आने पर आपको कब चिंता करनी चाहिए और कब नहीं। इसलिए आप हमारी ये वीडियो पूरी देखें, क्योंकि हमने बताया है कि कौन सा वाइट डिस्चार्ज नॉर्मल है और कौन सा वाइट डिस्चार्ज दिक्कत की घंटी हो सकती है। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि प्रेगनेंसी की कौन सी तिमाही में कैसा वाइट डिस्चार्ज होना नॉर्मल है। अगर आपको प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में वाइट पानी आ रहा है तो ये बहुत ही नॉर्मल है, क्योंकि इस समय आपके शरीर में एस्ट्रोजन का लेवल बहुत बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको पतला सा सफ़ेद स्राव होता है जो हमारी लार के जैसा होता है। इसमें ना तो कोई गंध होती है ना ही कोई दाग लगता है, बस हल्का सा गीलापन महसूस होता है जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही में होने वाले वाइट डिस्चार्ज के बारे में। इस समय जो डिस्चार्ज होता है उसे म्यूकस कहते हैं। ये पहले से थोड़ा गाढ़ा हो चुका होगा और ये ज़रूरी भी होता है, क्योंकि ये म्यूकस प्लग इन्फेक्शन को गर्भ तक नहीं पहुंचने देता और ऐसा होना भी नॉर्मल है। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में होने वाले वाइट डिस्चार्ज के बारे में। इस समय जो डिस्चार्ज होता है उसे कहते हैं म्यूकस प्लग और ये बहुत चिकना होता है और जब शिशु आपके बच्चेदानी के मुंह पर दबाव डालता है, जिसकी वजह से ये म्यूकस का रिसाव होने लगता है और जैसे जैसे आपके प्रसव का समय नज़दीक आता है ये हल्का लाल रंग का होने लगता है। तो इस तरह से अगर आपको कोई भी वाइट डिस्चार्ज हो रहा है तो ये सारे नॉर्मल हैं। अब बात करते हैं आप कैसे पहचानेंगे कि ये सामान्य है या आपको इसके लिए अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो अगर आपको इस वाइट डिस्चार्ज से कोई गंध नहीं आ रही है, कोई दाग नहीं लग रहा है या खुजली भी नहीं हो रही है तो ये बिल्कुल सामान्य है। लेकिन अगर आपको इसमें हल्का सा भी रक्तस्राव महसूस हो या गुलाबी रंग का हो या ब्राउनिश हो और आपको खुजली हो तो आपको इसे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। अब समझते हैं कि ये वाइट डिस्चार्ज नॉर्मल से अलग क्यों हो जाता है। सबसे पहला कारण हो सकता है इन्फेक्शन। अब ये इन्फेक्शन फंगल भी हो सकता है और बैक्टीरियल भी। ऐसे किसी भी इन्फेक्शन के लिए आपको अपने डॉक्टर से जल्दी से जल्दी मिलना चाहिए। ऐसे में डॉक्टर आपकी सोनोग्राफी करके चेक करेंगे कि कहीं आपका प्लेसेंटा लो लाइन तो नहीं है, यानी बच्चे की नाल यूट्रस में नीचे तो नहीं फंस गई है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो के ज़रिए पता चल गया होगा कि वाइट डिस्चार्ज होना कब नॉर्मल है और कब आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेने की ज़रूरत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।